नमस्ते दोस्तों, आज हम सातवीं कक्षा की बेटी युग इस कविता को सीखेंगे। इसके रचनाकार है कवि आनंद विश्वास। पहले हम कवि आनंद विश्वास का परिचय कर लेंगे। देखो बच्चों, कवि आनंद विश्वास जी का जन्म जुलाई उन्नीस सौ उनचास में अपने ही भारत देश में शिकोहाबाद यानी उत्तर प्रदेश इस प्रांत में हुआ है। कवि आनंद विश्वास जी एक विद्रोही कवि जाने जाते हैं। उनकी बहुत सारी रचनाएं हैं, उनमें से कुछ रचनाएं इस प्रकार: मिटने वाली रात नहीं, पर कटी पाखी, दैवम, गर्मा गर्म थपेड़े लूके, चिड़िया फुर्र, इस प्रकार की कवि आनंद विश्वास जी की रचनाएं हैं। कवि आनंद विश्वास जी अंधविश्वास और मुश्किलों के ताप से पिघलते जीवन के प्रति विद्रोही स्वर रखने वाले। इसका मतलब है कवि अपनी कलम के माध्यम से समाज में फैले हुए अंधविश्वास को दूर करने का प्रयास करते हुए आए हैं। मुश्किलों का सामना किस प्रकार से करें और उन मुश्किलों का सामना करते करते हम किस प्रकार की कामयाबी हासिल करें, इसके बारे में कवि आनंद विश्वास जी इन्होंने अपनी कलम चलाई है। प्रस्तुत कविता बेटी युग में कवि आनंद विश्वास जी इन्होंने बेटियों की शिक्षा महत्व के साथ साथ उनकी आत्मनिर्भरता और प्रगति को प्रतिपादित किया है। कवि आनंद विश्वास जी का कहना है कि जब तक हम बेटों के साथ साथ बेटियों को नहीं पढ़ाएंगे तब तक इस समाज का, देश का विकास नहीं हो सकता, देश आगे बढ़ नहीं सकता।